Hey everyone, welcome back to my video. तो कैसे हैं आप सब? तो आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग वाली craft बनाएँगे, एक vintage स्टाइल की craft बनाएँगे। और हाँ, आज हम waste material का इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि आप सभी को पता होगा कि मुझे waste material का इस्तेमाल करना ही अच्छा लगता है, क्योंकि मैं जुगाड़ से ही craft बनाती हूँ। और हाँ, आज हम और भी सारी चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे। वो कौन सी चीज़ का इस्तेमाल करेंगे आप सब आगे वीडियो में जान जाएंगे। तो प्लीज़ वीडियो को कंटिन्यू देखिए और लास्ट तक जरूर देखिए। जिसने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और हाँ, बेल आइकन ऑन करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ वो सबसे पहले आप सभी के पास पहुँच जाए। तो चलो आज की वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये जो छोटी सी क्यूट सी डिब्बा है ना, इसको मुझे मेरे छोटे भाई ने दिया था। तो उसने बोला कि दीदी इसका कुछ ना कुछ तुम बना लोगी। तो मैंने सोचा कि इसका कुछ ना कुछ बनाना ही पड़ेगा, नहीं तो इज्जत चली जाएगी भाई। तो मैंने सोचा इसका पहले जो प्लास्टिक का पेपर है उसको अच्छे से निकाल देती हूँ। तो फिर भी ऊपर के हिस्से में कुछ बाकी रह गया, तो मैंने सोचा कि सैंड पेपर की मदद से इसको थोड़ा सा घिस लेती हूँ, जिसके मदद से ये जो प्लास्टिक पेपर है वो अच्छे से निकल जाएगा। और ये जो डिब्बे का जो सरफेस है बहुत प्लेन था, तो यहाँ पर तो हम स्पॉन्ज से कलर नहीं कर पाएंगे, इसलिए मैंने सोचा कि सैंड पेपर से थोड़ा सा रफ कर लेती हूँ, जैसे कि हम जो भी कलर करेंगे वो अच्छे से लग जाएगा। तो अभी हम इस्तेमाल करेंगे मेरी सबसे पसंदीदा चीज़, वो है क्ले। पर मैं तो ज़्यादातर एमसील वाइट का इस्तेमाल करती हूँ, तो आज भी मैंने एमसील वाइट का इस्तेमाल किया है। और देखिए दोनों को अच्छे से मिला दिया है। अभी हम क्या करेंगे ना, ये जो छोटी सी डिब्बा है इसको हम क्ले के मदद से डेकोरेट करेंगे। तो पहले जो नीचे का हिस्सा है वहाँ पर हम ग्लू लगाएंगे और यहाँ पर आप फेविकॉल ग्लू लगा सकते हैं। मैंने कैमलिन का वाइट ग्लू इस्तेमाल किया है क्योंकि मेरे पास तो फेविकॉल नहीं था। तो ग्लू लगाने के बाद हम यहाँ पर क्ले को इसे अच्छे से लगाएंगे और जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसको हम काट कर निकाल देंगे। और यहाँ पर हमने जो नीचे क्ले लगाया था उसको थोड़ा सा ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। टोटली ड्राई नहीं करेंगे क्योंकि हमें वहाँ पर कलाकारी करनी है। और हाँ फ्रेंड्स, और एक इम्पोर्टेंट बात, मतलब कि आप जब भी क्ले वर्क करना शुरू करें पहले नीचे कोई भी पेपर रख ले, जैसे कि हमारा जो सरफेस है वो गंदा ना हो जाए। तो अभी हम ढक्कन बनाएंगे। ढक्कन बनाने के लिए मैंने क्ले को कुछ इस तरह से बना लिया है। अभी हम इसके ऊपर डिज़ाइन वगैरह ऐड करेंगे, नहीं तो हमारा जो ढक्कन वो इतना अच्छा नहीं लगेगा। तो अभी हम क्या करेंगे ना, थोड़ा सा क्ले लेंगे, उसको उंगली के मदद से कुछ इस तरह से शेप देंगे और ढक्कन के ऊपर यहाँ पर चिपकाएंगे। तो इसको हम फेविकॉल के मदद से या फिर कैमलिन व्हाइट ग्लू के मदद से चिपकाएंगे। अभी आपको मैंने पहले बोला था ना कि ये जो नीचे हमने क्ले लगाया था थोड़ा सा ड्राई होने के लिए छोड़ेंगे, उसके ऊपर हम कलाकारी करेंगे। तो मैंने कलाकारी कर लिया है। अभी ये वाला जो ढक्कन है वो भी अच्छे से ड्राई हो गया है। अभी हम क्या करेंगे ना, ये जो डिब्बा है उसको और थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे, वो भी क्ले के मदद से। यहाँ पर हम और कोई चीज़ इस्तेमाल नहीं करेंगे, सिर्फ क्ले का ही इस्तेमाल करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने पहले डिब्बे के नीचे जहाँ पर क्ले को लगाया था उसके पास फिर से ऐसे ही क्ले लगाएंगे और पहले से मैंने ग्लू को लगा दिया था, अभी हम क्ले लगाएंगे। तो उसके अंदर मेरी उंगली अच्छे से नहीं जा रही थी, इसीलिए मैंने यहाँ पर पतली सी ब्रश का इस्तेमाल किया है, जैसे कि हमारा जो क्ले है वो अच्छे से वहाँ पर रह जाएगा और चिपक भी जाएगा। और हाँ, डिब्बे के ऊपर तरफ ही हम क्ले को कुछ इस तरह से लगाएंगे और मैंने यहाँ पर ग्लू का इस्तेमाल पहले से कर लिया था। तो यहाँ पर क्ले को लगाने के बाद हम इसको अच्छे से ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम ढक्कन को डेकोरेट करेंगे। तो पहले हम क्या करेंगे ना, जो हमारा ढक्कन हमने बनाया था उसके चारों तरफ हम फिर से उसी प्रोसेस का इस्तेमाल करके क्ले को हम लगाएंगे। और हाँ, इसके ऊपर हम थोड़ा सा डिज़ाइन वगैरह ऐड करेंगे। तो पहले इसको लगाने के बाद हम क्या करेंगे ना, ढक्कन के सेंटर में जहाँ पर हमने पहले क्ले को लगाया था उसके चारों तरफ भी हम क्ले को कुछ इस तरह से लगाएंगे और एक्स्ट्रा पार्ट को हम काट कर निकाल देंगे। तो अभी हम क्या करेंगे ना, थोड़ा सा क्ले लेंगे और उसको उंगली की मदद से कुछ इस तरह से शेप देंगे और उसको दबा देंगे। उसके बाद हम यहाँ पर कोई भी नोकीली चीज़ का इस्तेमाल करेंगे और मैं यहाँ पर एक डिज़ाइन बना रही हूँ क्ले की मदद से। आप अपने हिसाब से कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं। मैं तो यहाँ पर पत्ते जैसा एक डिज़ाइन बनाऊंगी। तो इस पत्ते के ऊपर हम डिटेल्स ऐड करेंगे, नहीं तो हमारा जो पत्ता है वो पत्ते का जैसा लगेगा ही नहीं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ब्लेड का इस्तेमाल करके कुछ इस तरह से डिटेल्स ऐड कर लिया है। अभी हम क्या करेंगे ना, ये जो पत्ता है इसको ढक्कन के चारों तरफ लगाएंगे और इसको लगाने के लिए मैंने कैमलिन वाइट ग्लू का इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पर चारों तरफ हमने जो पहले क्ले को लगाया था उसमें भी हम थोड़ी सी कलाकारी करेंगे। तो हमारी ढक्कन ऑलमोस्ट बनकर रेडी हो गई है। तो अभी हम क्या करेंगे ना, हमारी जो डिब्बा है उसको और थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे। तो आप सोच रहे होंगे कि मैं एक बार मैं क्यों नहीं कर रही हूँ, क्योंकि वहाँ पर मैंने जो क्ले लगाया था उसको मैं अच्छे से ड्राई होने के लिए छोड़ दिया था, इसीलिए, नहीं तो उसका जो ग्लू है मेरे हाथ में बार-बार चिपकता था। तो इसी के लिए मैंने उसको ड्राई होने के लिए पहले छोड़ दिया। उसके बाद हम यहाँ पर हमारी कलाकारी करेंगे। तो सेम प्रोसेस से ही मैंने यहाँ पर क्ले को लगाया है और स्टिक का इस्तेमाल करके डिटेल्स ऐड कर लिया है और सेम पत्ते का जैसा हम डिज़ाइन बनाएंगे क्ले के मदद से और जो हमारा डिब्बा है उसके चारों तरफ हम लगा देंगे। तो देखिए हमारी जो ढक्कन और हमारी जो डिब्बा वो बनकर रेडी हो गई है। तो इसको अभी हम कलर करेंगे। तो कलर करने के लिए हम यहाँ पर ब्लैक एक्रेलिक कलर का इस्तेमाल करेंगे। आपके पास अगर जेसो कलर है आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं।
और हाँ, जेसो कलर में थोड़ा सा मतलब कि इतना ग्लो नहीं आता है, तो अगर आप सभी के पास जेसो है तो आप जेसो इस्तेमाल कर लीजिए, उसके बाद आप वैनिश इस्तेमाल कर लीजिएगा। तो मेरे पास वैनिश नहीं है, तो देखते हैं क्या होता है आगे। मैंने तो यहाँ पर ब्लैक कलर कर लिया है और इसको मुझे थोड़ा सा vintage लुक देना था, इसीलिए मैंने पहले ब्लैक कलर से कलर कर लिया है। तो देखिए अभी हम क्या करेंगे ना, हमारी जो ढक्कन है उसको भी हम अच्छे से कलर कर लेंगे। तो और हाँ, और एक बात, आप यहाँ पर अपने हिसाब से कोई भी कलर कर सकते हैं। तो अभी हम क्या करेंगे ना, सिल्वर कलर का इस्तेमाल करेंगे। ये वाला भी कलर एक्रेलिक कलर है, तो इसको हम थोड़ा-थोड़ा सा जहाँ पर हमने कलाकारी की है उसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा सा कलर लगाएंगे, मतलब कि जो सिल्वर कलर है। आप इसके बदले गोल्डन कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैंने गोल्डन कलर का इस्तेमाल बहुत बार किया है पहले, तो मैंने सोचा इस बार कुछ नया इस्तेमाल करती हूँ, इसीलिए मैंने यहाँ पर सिल्वर कलर का इस्तेमाल किया है। और उंगली की मदद से मैंने यहाँ पर लगा दिया है हमारी जो सिल्वर कलर है। लगा दिया नहीं है, मतलब कि लगा रही हूँ, मैं भी कुछ बकवास बोलती हूँ हर वक्त, छोड़ो कोई बात नहीं। तो अभी हम यहाँ पर सिल्वर कलर से कलर कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर अच्छे से कलर कर लिया है और इसका लुक इतना सुंदर लग रहा है कि क्या बताऊँ, पर यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक हो गई। तो हुआ ऐसा कि हमने ढक्कन और डिब्बा तो बना लिया, पर वो अच्छे से बंद नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर हम ढक्कन में थोड़ा सा कलाकारी करेंगे, जैसे कि हमारा ढक्कन और डिब्बा वो टाइट हो जाए बंद करते समय।
तो मैंने यहाँ पर पहले ग्लू का इस्तेमाल कर लिया है, अभी हम क्ले का इस्तेमाल करेंगे। क्ले को कुछ इस तरह से हम यहाँ पर चिपकाएंगे, मतलब कि मैंने तो यहाँ पर एमसील वाइट का इस्तेमाल किया है, आप कोई भी क्ले का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसको ऐसे लगाने के बाद जब ड्राई हो जाएगा उसको भी हम ब्लैक कलर से कलर कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर कलर कर लिया है, अभी हम ढक्कन को बंद करके देखते हैं क्या होता है। तो रिजल्ट तो आपके सामने है, ढक्कन अच्छे से बंद भी हो रहा है, अच्छे से खुल भी रहा है। अभी हम चलो देखते हैं इसका फाइनल लुक।
तो फ्रेंड्स, आप इसके अंदर स्टेशनरी चीज़ रख सकते हैं या फिर मेरी तरह कौरी सेल्स को भी आप यहाँ पर रख सकते हैं, या फिर craft के लिए हम जो मिरर्स इस्तेमाल करते हैं उसको भी रख सकते हैं। और कोई भी सामान छोटी-छोटी है आप यहाँ पर रख सकते हैं।
सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। I hope कि आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं मिलती हूँ और वीडियो में और एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Till then take care, bye bye.